कुशीनगर के हनुमानगंज थाना क्षेत्र के एक गांव में रहने वाली एक नाबालिग किसी तरह मानव तस्करों के चंगुल से बचकर निकलने में सफल रही है। बता दें कि रुपए, गहने आदि के लालच में नाबालिग की मां ने ही उसे मानव तस्करों के हाथों बेच दिया था। नाबालिग को खरीदने वाला गिरोह उसे बरेली ले जाने वाला था। नाबालिग की खरीद फरोख्त करने वाले गिरोह में बिहार प्रांत की 4-5 औरतें और बरेली के कुछ पुरुष शामिल थे। बता दें कि अच्छे घरों में शादी कराने का सब्ज बाग दिखाकर गरीब, बेसहारा नाबालिग लड़कियों की खरीद फरोख्त करने वाला गिरोह जनपद में लंबे समय से सक्रिय है। मानव तस्करों के चंगुल से भागने में सफल रही नाबालिग के गांव की तकरीबन आधा दर्जन लड़कियां बेची जा चुकी हैं। मौजूदा मामले में मिली जानकारी के मुताबिक शादी के बहाने नाबालिग लड़कियों की खरीद फरोख्त गिरोह के लोग 3 से 4 दिन पहले से ही हनुमानगंज थाना क्षेत्र की निवासी नाबालिग के घर पर डेरा डाले हुए थे। नाबालिग को बरेली से आए लोगों के हवाले किया जाना था। नाबालिग की मां से सौदा तय हो जाने के बाद लड़की को सौदागरों के हवाले किया जाना था। नाबालिग के विरोध के बावजूद भी उसकी मां मानव तस्करों के हवाले करने के लिए उसको लेकर बिहार बॉर्डर पर स्थित नगर पंचायत छितौनी पहुंची। छितौनी बाजार में कपड़े, गहने की खरीदारी करने के साथ ही तय रकम लेकर नाबालिग की मां चंपत हो गई। मानव तस्करों के चंगुल में फंसी नाबालिग ने हिम्मत दिखाई और पकौड़े खरीदने के बहाने उन्हें झांसा देकर भाग खड़ी हुई, जो किया गांव के लोगों से अपनी पीड़ा बताई और फिर लोगों ने मामले की जानकारी हनुमानगंज थाने को दी।
कल देखौटी भई अब बेलवनियो मिसनवा तर हम कहत नइखे करे के, उ कहतन सो करे के बा। तो हम कहतनी एजा धारनी पट्टी लागल बा ओजा हो जाई। तो भैया कहतन ओजा होई, माई कहतिया नाही होई ओजा। तो उ लिया के ना सो आज कपड़ा किना के बाहर न आ सामान किनवाला सो बिखो उखो आ किनवा के कपड़ा गिनवा के पैसा गिनवा के आ लेके चल गए ना। सो हम कहनी ह कि हमके छोड़ के ओजा चलिए ना सो, आ हम तो पकौड़ी किनले के बहाने भाग के अइनी।
कितने भाई बहन हो तुम लोग?
तीन गो भाई या पांच गो बहन।
वहीं जिले के एसएसपी विनोद कुमार सिंह ने मां द्वारा बच्ची के बेचे जाने की पुष्टि की है।
ये कुछ लोगों के द्वारा इसकी सूचना दी गई थी कि एक बच्ची को उसकी मां के द्वारा ही बरेली के किसी के यहाँ सौदा किया गया है। इसके संबंध में संबंधित बालिका को बरामद किया गया। उसकी मां इसमें फरार है और इसमें आवश्यक विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
फिलहाल हनुमानगंज थाना की पुलिस ने बच्ची को चाइल्‍ड लाइन के सुपुर्द कर दिया है। चाइल्‍ड लाइन के लोगों ने नाबालिग का कोरोना टेस्ट कराया। वहीं जिले की एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग और हनुमानगंज थाने की पुलिस ने अपनी जांच तेज कर दी है। बच्ची को जिस्म के सौदागरों के हाथों बेचने वाली नाबालिग की मां फरार है। कई बार दबिश देने के बावजूद भी वो पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ी। Punjab Kesari टीवी के लिए कुशीनगर से अनूप कुमार की रिपोर्ट।